बीएचयू में जातिवादी प्रोफेसर का कहर, Dalit छात्र को मारा झूठा समोसा। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं हूँ पराग महेंद्र और आप देख रहे हैं nationalchaupal। इस देश में तमाम केंद्रीय विश्वविद्यालयों में जातिवादी मनुवादी सोच रखने वाले प्रोफेसर के जरिए जो उत्पीड़न और जातिवादी तमाम तरीके से शब्दों का इस्तेमाल करने की जो घटनाएँ, जो खबर कहने की देखी जाती है, अब ऐसी ही एक खबर बीएचयू से निकल कर आ रही है। पूरे देश में जानी मानी विश्वविद्यालय माने जाने वाली काशी हिंदू विश्वविद्यालय से एक ऐसी खबर निकल कर आ रही है जिसको लेकर कहने के काशी विश्वविद्यालय बीएचयू को लेकर फिर एक बार सवालों के कटघरे में खड़े कर दिया गया है कि आखिर इस विश्वविद्यालय में जिस मानसिकता के जो प्रोफेसर जिस तरीके से शोधार्थियों के साथ में बर्ताव करते हैं, उनके साथ जो बदसलूकी करते हैं, आखिर ये कब थमेगी या फिर इनका जो मनुवादी चेहरा है ये कहीं ना कहीं कब जाकर परिवर्तित होगा। बता दें कि बीएचयू में जिस तरीके से तमाम जो शोधार्थी खासतौर पर Dalit समाज से आते हैं, इनको ही लेकर जातिवादी उत्पीड़न के आमतौर पर खबरें दिखाई देती है। मसला इस प्रकार का है कि बीएचयू में शिवम कुमार जो Dalit समाज से आते हैं, जो आयुर्वेद फैकल्टी के रचना विभाग में शोधार्थी है और इनके जीआरएफ से जेआरएफ से एसआरएफ में जो अपग्रेडेशन के मा-, मामले को लेकर एक साक्षात्कार का कार्यक्रम उनके ही, अ, विभाग में रखा जाता है और इस दौरान तमाम विभाग के जो प्रोफेसर वहाँ पर मौजूद होते हैं, इसके साथ-साथ जो एक्सटर्नल प्रोफेसर भी उस पूरे के पूरे साक्षात्कार के कार्यक्रम में वहाँ पर उपस्थित होते हैं। इस दौरान शोधार्थी के तौर पर तमाम जो विद्यार्थी भी उस हॉल में मौजूद होते हैं। शिवम कुमार के जरिए इस पूरे के पूरे, अ, वाइवा को दिया जाता है, साक्षात्कार सफलतापूर्वक संपन्न होता है। लेकिन इस दौरान होता इस प्रकार के है कि हरि हृदय अवस्थी जो कि आयुर्वेद फैकल्टी के रचना शरीर विभाग के जो प्रोफेसर है, इनके माध्यम से शिवम कुमार के ऊपर में समोसा फेंकने की खबर निकल कर आ रही है, जहाँ पर शिवम कुमार के जरिए एक सामूहिक तस्वीर निकाली जाती है और इस बात का जो आपत्ति, अ, जो हरि हृदय अवस्थी इनको हो जाती है और इस मामले को लेकर, अ, वो आग बबूला हो जाते हैं। और जिस तरीके से इस कार्यक्रम में इस हॉल में तमाम जो, अ, जो, अ, जो प्रोफेसर मौजूद है इनके लिए नाश्ता की भी, आ, जो सुविधा है वो उपलब्ध करवाई जाती है। और ये तस्वीर जब शिवम कुमार के जरिए खींची, खींची जाती है तो हरि हृदय अवस्थी अपने सामने में रखा हुआ झूठा समोसा ये शिवम कुमार इनके सामने में फेंक कर कहीं ना कहीं उनको सभी के सामने में अपमानित करने का काम करते हैं। तो आप समझ पाइए कि किस तरीके से हरि हृदय अवस्थी जो कि सवर्ण समाज से आते हैं और Dalit समाज से आने वाले शोधार्थी का वो सभी के सामने में जिस तरीके से जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल करते हुए या फिर ये कहेंगे अपमानित करने का जो काम किया जा रहा है, इसको लेकर अब कहने के बवाल मच चुका है। शिवम कुमार इन्होंने इस पूरे के पूरे मामले का संज्ञान लेते हुए कुलपति और इसके साथ साथ अन्य जो प्रोफेसर है, जो अधिकारी है, इन तमाम अधिकारियों को एक पत्र लिखा है और अब हरि हृदय अवस्थी जिनके जरिए इस पूरी वारदात को अंजाम दिया गया है, इनके माध्यम से कहीं ना कहीं अब शिवम कुमार इन पर दबाव भी बनाया जा रहा है। शिवम कुमार इनका एक कहना है कि आने वाले छह महीने के बाद में हरे हृदय अवस्थी ये कहीं ना कहीं विभागाध्यक्ष होने वाले हैं और एचओडी होने के बाद में उनके जरिए एक धमकी भी दी गई है शिवम कुमार को कि अगर वह इस पूरे के पूरे मामले का जो संज्ञान उन्होंने लिया है वो अगर वापस नहीं लेते, शिकायत अगर जो दर्ज की गई है उसे वापस नहीं लिया जाता तो उन्हें देख लिया जाएगा। इस प्रकार की धमकी भी हरि हृदय अवस्थी इनके जरिए दी जा रही है। तो आप यहाँ पर समझने की कोशिश कर सकते हैं कि जिस तरीके से सामूहिक तौर पर शिवम कुमार जो Dalit समाज से आने वाले शोधार्थी इनको अपमानित तो किया ही गया, उसके बावजूद भी इस मामले का जब शिकायत दर्ज की गई और इस तरीके से न्यायिक मांग जब करने का काम किया गया तो हरि हृदय अवस्थी इन्होंने शिवम कुमार पर दबाव बनाकर कहने के इनको धमकाने का भी काम किया गया है। हरे हृदय अवस्थी जो कि मनुवादी जातिवादी प्रोफेसर के तौर पर इनका जो चेहरा अब जग जाहिर हो चुका है, ये पहली वारदात नहीं है जिसको उन्होंने अंजाम दिया। इसके पहले भी कई शोधार्थियों के जरिए ऐसे ही तमाम मामलों की भी शिकायत की जा चुकी है। ये भी बताया जा रहा है कि हरिहर अवस्थी इनके जरिए तमाम जो शोधार्थी इनके जो गाइडेंस में काम करते हैं, इनके जो कहने के मार्गदर्शन में होते हैं, उन तमाम शोधार्थी को भी अपनी निजी कार को भी धुलवाने का मामला, ये भी बात कहने की देखी जा रही है और ये भी अब समय के मुताबिक चीजें बाहर निकलते हुए आ रही, जिसके साथ हम आपको तमाम चीजें साझा कर रहे हैं। तो इस बात की भी आप कल्पना कर सकते हैं कि इस देश के अंदर में मनुवादी जातिवादी सोच रखने वाले लोग तमाम बड़े-बड़े पदों पर जिस तरीके से आसीन हो जाते हैं, लेकिन इनके दिमाग में जो, इनके दिलों में जो मनुस्मृति है वो कहने के जाने का नाम नहीं लेती। ये हर एक वो मौका ढूंढते हैं कि कैसे Dalit समाज से आने वाले जो छात्र है इनको अपमानित किया जाए और इनको ये साबित, इनको ये कहने के इनके सामने में ये साबित करने की कोशिश की जाए कि ये जहां से आए हैं ये वो कहीं ना कहीं छात्र के तौर पर जिंदगी जो जी पा रहे हैं, जो शिक्षा ग्रहण कर पा रहे हैं, ये इनकी हैसियत कभी भी नहीं रही है। इस देश के अंदर में मनुस्मृति ने कभी भी शूद्र समाज को शिक्षा ग्रहण करने का अधिकार नहीं दिया, लेकिन भारतीय संविधान को अमल में लाने के बाद में जिस तरीके से बाबा साहब ने जो अधिकार दिए है उस अधिकारों के बदले Dalit, आदिवासी और पिछड़ा ये कहने का अब शिक्षित हो पाया है। और जो एक लंबे समय से देश के अंदर में जो मनुवादी सोच के चलते जो गुलामी जारी थी उसकी बेड़ी अब टूट चुकी है और वक्त के मुताबिक बहुजन समाज अब शिक्षित होना शुरू हो चुका है। लेकिन मनुवादी जातिवादी सोच रखने वाले लोगों के पेट में वो तब जाकर मरोड़ पैदा हो जाती है जब जिस तरीके से शिवम कुमार का जेआरएफ से लेकर तो एसआरएफ में अपग्रेडेशन होता है, हो जाता है। जब बहुजन समाज का जो व्यक्ति है वो शिक्षा ग्रहण कर कर बड़े-बड़े ऊंचे पदों पर पहुंचने के लिए कहने की सफलता की सीढ़ियों को छूना शुरू कर देता है। तो निश्चित रूप से इसी मनुवादी जातिवादी सोच के चलते हरि हृदय अवस्थी इन्होंने शिवम कुमार इनके ऊपर में झूठा समोसा फेंकने की यहाँ पर जरूरत की है। और कहीं ना कहीं अब ये देखना दिलचस्प होगा क्या इस पूरे के पूरे मामले को दबाया जाएगा या फिर शिवम कुमार इनको न्यायिक तौर पर कहीं ना कहीं तमाम चीजें इनके साथ में होगी, या फिर कहीं ना कहीं तमाम जो राजनीतिक दबाव कहे या फिर जो पहुंच हरि हृदय अवस्थी रखते हैं, इसके चलते इस मसले को फिर एक बार कहीं ना कहीं तमाम फाइलों के ही नीचे दबा दिया जाएगा। पूरे के पूरे मसले पर आपकी क्या राय है, प्रतिक्रिया क्या है, लिखकर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे Nationalchaupal के साथ, मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
National Chaupal लगातार मनुवादी ताकतों के खिलाफ काम कर रहा है और काम करते रहेगा। बहुजन समाज से जुड़े और उसके आंदोलन से जुड़े हर खबरों को आप तक पहुंचाते रहेगा। लेकिन हमारे साधन संसाधन की कमी के कारण हम इस लड़ाई में कमज़ोर हो रहे हैं। आप तमाम साथियों से हम अनुरोध करते हैं कि National Chaupal को बचाइए, हमें आर्थिक सहयोग करें और हमें मजबूती प्रदान करें। जय भीम, जय भारत।